दोस्तों नमस्कार, ये है Margdarshan For Civil Services, मैं अनुराग चौधरी। दोस्तों UPPCS प्रारंभिक परीक्षा 2023 के करंट अफेयर्स खंड के लिए इस वीडियो में प्रस्तुत है 50 अति महत्वपूर्ण प्रश्नों का फास्ट रिवीजन। इसमें हम उन अति संभावित प्रश्नों को कवर करेंगे जो UPPCS प्रारंभिक परीक्षा के लिए बहुत ही उपयोगी है। तो आइए शुरू करते हैं UPPCS प्रारंभिक परीक्षा 2023 के लिए करंट अफेयर्स के 50 अति महत्वपूर्ण प्रश्न। पहला प्रश्न है दोस्तों, मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने हाल में इकहत्तरवें all India police athletics championship का उद्घाटन कहाँ किया है? तो सही उत्तर क्या हो जाएगा? लखनऊ में। याद रखिएगा दोस्तों, सीएम योगी आदित्यनाथ ने इकहत्तरवें all India police athletics championship का उद्घाटन उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ में किया है। दूसरा प्रश्न है, हाल में उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा प्रदेश में कितने नए हाईटेक कारागार के निर्माण का निर्णय लिया गया है? तो सही उत्तर है 20 यानी 20। हाल में उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा प्रदेश में 20 नए हाईटेक कारागारों के निर्माण का निर्णय लिया गया है। अगला प्रश्न है दोस्तों, किस देश के राष्ट्रपति को टाइम पर्सन ऑफ ईयर 2022 चुना गया है? तो सही उत्तर है यूक्रेन के राष्ट्रपति व्लादिमीर जेलेंस्की को दोस्तों time person of the year 2022 चुना गया है। अगला प्रश्न है, 6 दिसंबर 2022 को फोर्ब्स द्वारा जारी दुनिया की 100 सबसे शक्तिशाली महिलाओं की सूची में शीर्ष स्थान किसे प्रदान किया गया है? तो सही उत्तर है उर्सुला वान डेर लेएन को। दोस्तों उर्सुला वान डेर लेएन ये जर्मन राजनीतिज्ञ हैं और वर्तमान में यूरोपियन कमीशन के अध्यक्ष हैं अध्यक्ष हैं। इन्हें फोर्ब्स द्वारा जारी दुनिया की 100 सबसे शक्तिशाली महिलाओं की सूची में प्रथम स्थान दिया गया है। अगला प्रश्न है दोस्तों, देखिए बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, भारत ने जी ट्वेंटी ग्रुप की अध्यक्षता कब संभाली है? तो ये महत्वपूर्ण प्रश्न याद रखिएगा, इसमें डेट आपको याद रखना है। तो सही उत्तर क्या हो जाएगा? 1 दिसंबर 2022 से भारत ने जी ट्वेंटी समूह की अध्यक्षता संभाली है और इस वर्ष जी ट्वेंटी का सम्मेलन भारतवर्ष में आयोजित किया जाएगा। अगला प्रश्न है दोस्तों, मार्च 2023 में उत्तर प्रदेश सरकार ने राज्य में कितने नए निजी विश्वविद्यालय को खोलने की इजाज़त प्रदान की है? आपको बताना है। तो सही उत्तर क्या हो जाएगा? सही उत्तर 4 निजी यूनिवर्सिटी। दोस्तों उत्तर प्रदेश सरकार ने राज्य में 4 नए निजी विश्वविद्यालय खोलने की अनुमति दी है। अगला प्रश्न है, नासा और फ्रांसीसी अंतरिक्ष एजेंसी सी एन ई एस द्वारा अंतर्राष्ट्रीय मिशन स्वोट स्वोट मिशन को कब लॉन्च किया गया है? तो डेट याद रखिएगा 16 दिसंबर 2022 को नासा और फ्रांसीसी अंतरिक्ष एजेंसी द्वारा अंतर्राष्ट्रीय सोट मिशन लॉन्च किया गया है। सोट का फुल फॉर्म है सरफेस वाटर ओशियन टोपोग्राफी। याद रखिएगा surface water ocean topography mission ये नासा और फ्रांसीसी अंतरिक्ष एजेंसी सी एन ई एस का संयुक्त मिशन है।
अगला प्रश्न है दोस्तों, 28 नवंबर 2022 को भारत के पहले निजी लॉन्च पैड और मिशन नियंत्रण केंद्र का उद्घाटन किसने किया है? तो उत्तर है इसरो के अध्यक्ष यस सोमनाथ ने दोस्तों भारत के पहले निजी लॉन्च पैड और मिशन नियंत्रण केंद्र का उद्घाटन किया है। तो याद रखिएगा, इसरो के वर्तमान अध्यक्ष एस सोमनाथ हैं और इन्होंने भारत के पहले निजी लॉन्च पैड और मिशन नियंत्रण केंद्र का उद्घाटन किया है। अगले प्रश्न पर आते हैं दोस्तों, हाल में भारतीय ओलंपिक संघ की पहली महिला अध्यक्ष किसे चुना गया है? तो आपको बताना है। सही उत्तर है पीटी उषा। भारत की महान धाविका पीटी उषा को भारतीय ओलंपिक संघ यानी इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन की पहली महिला अध्यक्ष चुना गया है। अगला प्रश्न है दोस्तों, भारत सरकार द्वारा हाल में उत्तर प्रदेश के किस जिले में PM mega integrated textile region and apparel park स्थापित करने की घोषणा की गई है? तो याद रखिएगा, यूपी स्पेशल के लिए महत्वपूर्ण प्रश्न है। भारत सरकार द्वारा हाल में उत्तर प्रदेश के हरदोई जिले में प्रधानमंत्री mega integrated textile region and apparel park स्थापित करने की घोषणा की गई है। अगला प्रश्न है दोस्तों, 13 दिसंबर 2022 को किसने हॉकी विश्व कप ट्रॉफी का अनावरण किया है? तो उत्तर है केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकुर ने। दोस्तों, केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकुर ने 13 दिसंबर 2022 को हॉकी विश्व कप ट्रॉफी का अनावरण किया है। अगले प्रश्न पर आते हैं, इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों, 18 दिसंबर 2022 को दोहा के कतर में फीफा वर्ल्ड कप 2022 के फाइनल मैच में अर्जेंटीना ने किस देश को हराकर खिताब अपने नाम किया है? तो उत्तर है अर्जेंटीना ने दोस्तों फ्रांस को हराकर विश्व कप फुटबॉल का खिताब अपने नाम किया है और ये आयोजन कतर में जो है कतर की राजधानी दोहा में हुआ था। अगला प्रश्न है, हाल में सातवें भारत जल प्रभाव शिखर सम्मेलन का आयोजन कहाँ किया गया? तो सही उत्तर है नई दिल्ली में। याद रखिएगा दोस्तों, सातवें भारत जल प्रभाव शिखर सम्मेलन का आयोजन नई दिल्ली में किया गया है। अगले प्रश्न पर आते हैं, हाल में मोपा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे का उद्घाटन कहाँ किया गया है? मोपा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा, तो उत्तर है गोवा में। दोस्तों, गोवा में मोपा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे का उद्घाटन किया गया है। अगला प्रश्न है, गोरखपुर में रीजनल फिल्म सिटी के लिए उत्तर प्रदेश सरकार के साथ किस कारोबारी ने एमयूयू किया है? तो सही उत्तर है अतुल गर्ग ने। अगला प्रश्न है दोस्तों, प्रसिद्ध फिल्म अभिनेता और फिल्मकार सतीश कौशिक कौशिक का निधन कब हुआ है? तो उत्तर है 9 मार्च 2023 को, जो कि प्रसिद्ध फिल्म अभिनेता और फिल्मकार रहे सतीश कौशिक, इनका निधन हुआ है 9 मार्च 2023 को। अगला प्रश्न है, 6 नवंबर 2022 को किस अंतर्राष्ट्रीय संगठन द्वारा 2022 में वैश्विक जलवायु की स्थिति रिपोर्ट जारी की गई है? तो सही है विश्व मौसम विज्ञान संगठन यानी डब्ल्यूएमओ। विश्व मौसम विज्ञान संगठन के द्वारा दोस्तों वैश्विक जलवायु की स्थिति रिपोर्ट जारी की गई है।
अगला प्रश्न है, 11 नवंबर 2022 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहां पर स्टैचू ऑफ प्रॉस्पेरिटी का अनावरण किया है? ऑप्शन देखिए, मुंबई, अहमदाबाद, बंगलुरु और वाराणसी। तो सही उत्तर है बंगलुरु में। और स्टैचू ऑफ प्रॉस्पेरिटी याद रखिएगा, ये बंगलौर के आर्किटेक्ट और संस्थापक नाड प्रभु कैंपेगौड़ा की प्रतिमा है, जिसको स्टैचू ऑफ प्रॉस्पेरिटी नाम दिया गया है और इसका उद्घाटन बंगलुरु में किया गया है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा। अगला प्रश्न है दोस्तों, फरवरी 2023 में केंद्रीय सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी ने उत्तर प्रदेश के किस जिले में सात राष्ट्रीय राजमार्ग परियोजनाओं का उद्घाटन किया है? तो उत्तर है आपका बलिया में। याद रखिएगा, फरवरी 2023 में केंद्रीय सड़क परिवहन मंत्री और राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी ने उत्तर प्रदेश में बलिया में सात राष्ट्रीय राजमार्ग परियोजनाओं का उद्घाटन किया है। अगला प्रश्न है दोस्तों, 8 नवंबर 2022 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा लॉन्च किए गए आगामी जी ट्वेंटी दो हज़ार तेईस की थीम क्या है? तो अगर हिंदी में आपको देखना है तो आप देखेंगे वसुधैव कुटुंबकम है, लेकिन इंग्लिश में one earth one family one future. तो याद रखिएगा, one earth one family one future ये भारत में आयोजित किए जाने वाले जी ट्वेंटी का थीम है, जिसको हिंदी में वसुधैव कुटुंबकम नाम दिया गया है। अगला प्रश्न है दोस्तों, भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव के तिरपनवें संस्करण समारोह में किसको Satyajit Ray life time achievement पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो कार्लोस सौरा को। दोस्तों, Carlos Saura Spanish film director हैं, जिनको गोवा में आयोजित किए गए भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म समारोह दो के तिरपनवें संस्करण में Satyajit Ray life time achievement पुरस्कार दिया गया है। अगला प्रश्न है दोस्तों, हाल में मेघालय में संपन्न विधानसभा चुनाव में कौन सा राजनीतिक दल सर्वाधिक सीट जीतकर राज्य का सबसे बड़ा राजनीतिक दल बना है? तो ये है एनपीपी यानी नेशनल पीपुल्स पार्टी। और दोस्तों, मेघालय के वर्तमान जो मुख्यमंत्री हैं Conrad Sangma National People's Party के हैं। अगला प्रश्न है, हाल में जारी नेटवर्क रेडीनेस इंडेक्स में भारत ने कौन सा स्थान प्राप्त किया है? तो याद रखिएगा, भारत का इकसठवां स्थान है। और रेडीनेस इंडेक्स दोस्तों अमेरिका के पोर्टुलन्स इंस्टीट्यूट द्वारा जारी किया जाता है। अगला प्रश्न है, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, आप देखिए, वैश्विक आतंकवाद सूचकांक 2023 के अनुसार कौन सा देश आतंकवाद से सर्वाधिक प्रभावित है? तो सही उत्तर क्या हो जाएगा? सही उत्तर इस प्रश्न का हो जाएगा कि अफगानिस्तान दोस्तों ये आतंकवाद से सर्वाधिक प्रभावित देश है। Institute for economics, institute for economic and peace द्वारा जो है ये रिपोर्ट जारी की जाती है और भारत इस सूची में तेरहवें स्थान पर है, यानी भारत भी आतंकवाद से प्रभावित देशों की सूची में है, इसका तेरहवां स्थान है, लेकिन सर्वाधिक प्रभावित अफगानिस्तान है। अगला प्रश्न है दोस्तों, 9 नवंबर 2022 को किसने 22वें विधि आयोग के अध्यक्ष के रूप में कार्यभार संभाला है? तो याद रखिएगा ये हैं कौन, याद रखिए जो है बारहवें बाईसवें विधि आयोग के अध्यक्ष के रूप में ऋतुराज अवस्थी, ये न्यायमूर्ति ऋतुराज अवस्थी हैं, इन्होंने बाईसवें विधि आयोग के अध्यक्ष के रूप में कार्यभार संभाला है और ये कर्नाटक के मुख्य न्यायाधीश, कर्नाटक उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश रहे हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, संयुक्त राष्ट्र जलवायु परिवर्तन जलवायु शिखर सम्मेलन कोप 27 का आयोजन कहाँ किया गया? तो ये शर्म अल शेख में किया गया है। कोप 27 जो कि मिस्र का शहर है शर्म अल शेख, यहाँ पर संयुक्त राष्ट्र जलवायु शिखर सम्मेलन आयोजित किया गया है। अगला प्रश्न है दोस्तों, 14 नवंबर 2022 को किस खिलाड़ी को देश का सर्वोच्च खेल सम्मान मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार के लिए चयन किया गया है? तो उत्तर है शरत कमल अचंता। शरत कमल अचंता को दोस्तों 2000 जो है देश का सर्वोच्च खेल रत्न सम्मान मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार दिया गया है और शरत कमल अचंता ये टेबल टेनिस के प्लेयर हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, उत्तर प्रदेश कैबिनेट ने राज्य की पहली खेल नीति 2023 को हरी झंडी कब प्रदान की है? तो सही उत्तर है 10 मार्च 2023 को उत्तर प्रदेश कैबिनेट द्वारा राज्य की पहली खेल नीति को मंजूरी दी गई है। अगला प्रश्न है, युवा 2.0 योजना की शुरुआत निम्नलिखित में से किस लिए की गई है, आपको बताना है। तो सही उत्तर है युवाओं को रोजगार देने के लिए युवा 2.0 योजना शुरू की गई है। अगला प्रश्न है दोस्तों, स्वच्छ सर्वेक्षण 2022 रैंकिंग में सबसे स्वच्छ शहर किसे घोषित किया गया है? तो सही उत्तर है इंदौर को। इंदौर दोस्तों लगातार कई वर्षों से स्वच्छ सर्वेक्षण में पहली रैंक लाता रहा है। आपके लिए एक प्रश्न है कि इंदौर लगातार कितने वर्षों से स्वच्छ सर्वेक्षण में नंबर एक पर बना हुआ है, इसका उत्तर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। अगला प्रश्न है दोस्तों, ग्लोबल हंडर, हंगर इंडेक्स 2022 के पंद्रहवें संस्करण में भारत को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? तो आपको बताना है, सही उत्तर है 107वां स्थान। ग्लोबल हंगर इंडेक्स 2022 का जो पंद्रहवां संस्करण है दोस्तों, इसमें भारत 107वें स्थान पर है और भारत में भी जो है भूखमरी या भूख की बहुत गंभीर समस्याएं हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, हाल में जारी विश्व खुशहाली रिपोर्ट यानी वर्ल्ड हैप्पीनेस इंडेक्स 2023 के अनुसार भारत का कौन सा स्थान है? तो सही उत्तर है भारत का विश्व खुशहाली सूचकांक में 126वां स्थान है। याद रखिएगा, पहले स्थान पर फिनलैंड है, दूसरे स्थान पर डेनमार्क है और तीसरे स्थान पर स्विट्जरलैंड। तो याद रखिएगा, वैश्विक खुशहाली रिपोर्ट 2023 में शीर्ष स्थान फिनलैंड का है, दूसरे पर डेनमार्क, तीसरे पर स्विट्जरलैंड और भारत का इस सूची में 126वां स्थान है। अगला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश विधानसभा अध्यक्ष सतीश महाना के अनुसार प्रदेश में नए विधि भवन के निर्माण को कब तक पूरा करने का लक्ष्य रखा गया है? तो सही उत्तर है 2027 तक।
अगला प्रश्न है दोस्तों, पंचानबेवें ऑस्कर अवार्ड में सर्वश्रेष्ठ शॉर्ट डॉक्यूमेंट्री का पुरस्कार किस फिल्म को दिया गया था? तो याद रखिएगा the elephant whispers. The elephant whispers पुरस्कार पंचानबेवें ऑस्कर अवार्डों में इसको सर्वश्रेष्ठ शॉर्ट डॉक्यूमेंट्री का पुरस्कार दिया गया था। अगला प्रश्न है, बत्तीसवें व्यास सम्मान 2022 से सम्मानित करने की घोषणा किसे की गई है? तो याद रखिएगा डॉक्टर ज्ञान चतुर्वेदी को दोस्तों के के बिरला फाउंडेशन का बत्तीसवां व्यास सम्मान दिया गया है और इनको ये पुरस्कार इनके उपन्यास पागल खाना के लिए दिया गया है। तो पागल खाना उपन्यास भी इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है इसके राइटर कौन है। तो डॉक्टर ज्ञान चतुर्वेदी जिनको बत्तीसवें व्यास सम्मान से सम्मानित किया गया है, पागल खाना उन्हीं की रचना है। अगला प्रश्न है, हाल में सर डेविड चिपरफील्ड ने 2023 का प्रिट्जकर आर्किटेक्चर पुरस्कार जीता है, वो किस देश से संबंधित हैं? तो सही उत्तर है डेविड चिपरफील्ड दोस्तों ब्रिटेन से संबंधित हैं। इनको 2023 का प्रिट्जकर आर्किटेक्चर पुरस्कार दिया गया है और ये वास्तुकला या वास्तु विज्ञान के क्षेत्र में सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन या योगदान के लिए ये पुरस्कार प्रिट्जकर पुरस्कार दिया जाता है। अगला प्रश्न है, उत्तर प्रदेश के वाराणसी में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने पब्लिक ट्रांसपोर्ट रोपवे का शिलान्यास कब किया? तो 24 मार्च 2023 को याद रखिएगा, वाराणसी में प्रधानमंत्री मोदी द्वारा पब्लिक ट्रांसपोर्ट रोपवे का उद्घाटन किया गया है। अगला प्रश्न है दोस्तों, देखिए किसे 2022 के लिए प्रतिष्ठित सर्व सरस्वती सम्मान से सम्मानित किया गया है? तो साहित्य के क्षेत्र का महत्वपूर्ण के के बिरला फाउंडेशन का सरस्वती सम्मान तमिल लेखिका दोस्तों जो है शिव शंकरी को दिया गया है 2022 का प्रतिष्ठित सर्व सरस्वती सम्मान। अगला प्रश्न है, वर्ष 2022 का रसायन शास्त्र का नोबेल पुरस्कार किसे दिया गया है? Carolina Bertoli, Morten Meldal, Barry Sharpless या उपर्युक्त सभी? तो सही उत्तर है उपर्युक्त सभी को। दोस्तों 2022 का रसायन शास्त्र का नोबेल पुरस्कार इन तीनों वैज्ञानिकों को दिया गया है। अगला प्रश्न है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट के एक हिस्से को राष्ट्र को समर्पित किया, इस हिस्से का नाम परिवर्तित करके क्या रखा गया है? तो सही उत्तर है कर्तव्य पथ। याद रखिएगा जो सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट है, जो भारत की संसद का बहुत बड़ा जो है संसद के लिए, नए संसद भवन के लिए बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है, इसके एक हिस्से को राष्ट्र को समर्पित किया गया और इसका नाम कर्तव्य पथ रखा गया है। अगला प्रश्न है दोस्तों, देखिए प्रश्न संख्या 41, यूनेस्को ने भारत के किन शहरों को ग्लोबल ऑफ लर्निंग सिटीज में शामिल किया है? तो ये है नीलांबुर, त्रिशूर और वारंगल। नीलांबुर और त्रिशूर केरल के शहर हैं, वारंगल तेलंगाना की सिटी है और इनको यूनेस्को द्वारा ग्लोबल ऑफ लर्निंग सिटीज में शामिल किया गया है। अगला प्रश्न है, 13 मार्च 2023 को वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन का संचालन करने वाली पहली महिला लोको पायलट कौन बनी है? तो ये है सुरेखा यादव और ये वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन का संचालन करने वाली पहली महिला लोको पायलट हैं।
अगला प्रश्न है दोस्तों, हाल में किसे रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन यानी डीआरडीओ का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है? तो ये हैं डॉक्टर एस वी कामत यानी डॉक्टर समीर वी कामत को डीआरडीओ का नया अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। अगला प्रश्न है दोस्तों, हाल में उत्तर प्रदेश राज्य के सबसे ज़्यादा समय तक मुख्यमंत्री बने रहने का रिकॉर्ड योगी आदित्यनाथ ने अपने नाम किया। उन्होंने इस रिकॉर्ड के लिए किसे पीछे छोड़ा है? तो दोस्तों डॉक्टर संपूर्णानंद ये भी उत्तर प्रदेश के लंबे समय तक मुख्यमंत्री रहे हैं। पाँच साल जो है पाँच वर्ष तीन सौ पैंतालीस दिन शायद है, मुझे कंफर्म नहीं याद है, लेकिन योगी आदित्यनाथ ने छः वर्ष प्लस यानी छः वर्ष से अधिक का कार्यकाल पूरा कर लिया और ये उत्तर प्रदेश के लगातार सबसे अधिक समय तक अधिक समय तक रहने वाले मुख्यमंत्री बन गए हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, 16 सितंबर 2022 को भारत का वो शहर जिसे हाल में शंघाई सहयोग संगठन पर्यटन और सांस्कृतिक राजधानी के रूप में नामित किया गया है, तो ये है वाराणसी। वाराणसी को दोस्तों जो है शंघाई सहयोग संगठन के पर्यटन और सांस्कृतिक राजधानी के रूप में नामित किया गया है। अगला प्रश्न है, हाल में निम्नलिखित में से किस फिल्म को सड़सठवां फिल्म फेयर पुरस्कार दिया गया है? तो सही उत्तर है शेरशाह को। शेरशाह फिल्म को दोस्तों सड़सठवां फिल्म फेयर पुरस्कार दिया गया है। अगला प्रश्न है, आप देखिए हाल में किसे संगीत कला निधि पुरस्कार 2023 के लिए चुना गया है, आपको बताना है। तो सही उत्तर है बॉम्बे जयश्री को दोस्तों संगीत कला निधि पुरस्कार 2023 दिया गया है। अगला प्रश्न है, वर्ष 2022 का यूएस ओपन टेनिस टूर्नामेंट का फाइनल मुकाबला किस खिलाड़ी ने जीता था? तो सही उत्तर है स्पेन के टेनिस खिलाड़ी कार्लोस अल्काराज़ ने दोस्तों 2022 का यूएस ओपन टेनिस टूर्नामेंट जीता था। अगला प्रश्न है, किस देश ने एशिया कप 2022 का खिताब अपने नाम किया? तो उत्तर है श्रीलंका। श्रीलंका ने पाकिस्तान को हराकर एशिया कप 2022 क्रिकेट का खिताब जीता है। अगला प्रश्न और इस वीडियो का आखिरी प्रश्न है, मानव विकास सूचकांक 2021 में एक सौ इक्यानवे देशों की सूची में पहला स्थान किसे दिया गया है? तो उत्तर है स्विट्जरलैंड को। दोस्तों यूएनडीपी यानी संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम द्वारा जारी मानव विकास सूचकांक 2021 में एक सौ इक्यानवे देशों की सूची में जो स्विट्जरलैंड है पहले स्थान पर, नॉर्वे दूसरे, आइसलैंड तीसरे और भारत को इस सूची में एक सौ बत्तीसवां स्थान मिला है। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो UPPCS प्रारंभिक परीक्षा 2023 के लिए करंट अफेयर्स के महत्वपूर्ण 50 प्रश्नों का फास्ट रिवीजन, जो आपके एग्जाम के लिए बहुत ही उपयोगी होगा। आप इन प्रश्नों को तैयार कर लीजिए। दोस्तों वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस channel Margdarshan For Civil Services को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। नमस्कार।